राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के पहले एवं पूर्व प्रवक्ता मा.गो वैद्य इनका उम्र के अट्ठानवे साल में निधन हो गया। पिछले कुछ दिनों से उनका शहर के एक निजी अस्पताल में इलाज चल रहा था। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के लिए शनिवार को एक दुखद समाचार आया। संघ के ज्येष्ठ स्वयंसेवक एवं पूर्व प्रवक्ता मा.गो वैद्य इनका लंबी बीमारी के चलते निधन हो गया। मा.गो वैद्य पर पिछले कुछ दिनों से शहर के एक निजी अस्पताल में इलाज चल रहा था। वैद्य ने हमेशा ही संघ की भूमिका सामने लाई है। वे हमेशा ही कहते थे कि भले ही वे काम से संघ से दूर हो, मगर मन से हमेशा ही संघ के पास रहूंगा। वैद्य का जाना संघ के लिए बड़ी दुखद घड़ी है। मा.गो वैद्य का जन्म 1923 को वर्धा के तिरोड़ा गांव में हुआ था। चौथी कक्षा तक की पढ़ाई उन्होंने गांव में पूरी की। उसके बाद आगे की पढ़ाई के लिए वे नागपुर आ गए। इन्होंने संस्कृत में एमए किया था। कॉलेज से ही वे संघ के सक्रिय स्वयंसेवक थे। 1948 में गांधी की हत्या के बाद संघ पर प्रतिबंध लगा दिया, जिस समय उन्होंने भूमिगत काम किया। उन दिनों वह अच्छी शर्ट, पैंट और टाई पहनते थे, इसलिए पुलिस को शक नहीं हुआ। हिस्लाप कॉलेज में पढ़ने के दौरान एमजी वैद्य ने टीम के प्रति अपनी वफादारी कभी नहीं छिपाई। इतना ही नहीं, उन्नीस सौ चौपन पचपन में प्राध्यापकों ने एक सरकारी फतवे के आधार पर इस तरह का समझौता करने से इनकार कर दिया था, जिसमें कहा गया था कि उन्हें किसी भी राजनीतिक दल से संबंध नहीं होना चाहिए या चुनाव में भाग नहीं लेना चाहिए। एमजी कॉलेज के तत्कालीन प्रिंसिपल मोसेस ने कहा कि कॉलेज को भारी नुकसान उठाना पड़ा क्योंकि डॉक्टरों ने हिस्लाप कॉलेज छोड़ दिया था। लेकिन बिना कुछ सोचे समझे एमजी वैद्य मराठी अखबार तरुण भारत में 1967 में दिखाई दिए। प्राप्त करने के बाद एमजी वैद्य ने न्यू एरा हाई स्कूल में एक शिक्षक के रूप में काम करना शुरू किया। इसी बीच महामहोपाध्याय बनाम डॉक्टर मिराशी यह जानने के बाद कि रघुवर को संस्कृत कोश के लिए दो सहायकों की आवश्यकता है, उन्होंने न्यू एरा हाई स्कूल में अपनी नौकरी छोड़ दी और संस्कृत कोश के लिए काम करना शुरू कर दिया, लेकिन किसी कारणवश उन्हें पद छोड़ना पड़ा। उनकी अगली नौकरी कुर्वे स्कूल में गणित शिक्षक के रूप में और बाद में लोक सेवा आयोग कार्यालय में हुई। उन्नीस सौ उनचास में उन्होंने नागपुर के हिस्लॉप कॉलेज में संस्कृत पढ़ाना शुरू किया। एमजी वैद्य ने लगातार सत्रह वर्षों तक हिस्लॉप कॉलेज में अंग्रेजी के माध्यम से संस्कृत पढ़ाई। मराठी के तहत उनके पास संस्कृत अंग्रेजी का एक अद्भुत आदेश था। इन्होंने उन्नीस सौ सड़सठ में कॉलेज छोड़ दिया। मा.गो वैद्य ने उन्नीस सौ सड़सठ से कई वर्षों तक एक पत्रकार के रूप में काम करते हुए उन्होंने विभिन्न विषयों पर कई उत्कृष्ट लेख और टिप्पणियां लिखी। सरकार, चिकित्सकों को पत्रकारिता और समाज सेवा के लिए कई पुरस्कार मिले। आपातकाल का समय और उस समय की समस्याएं और इससे बाहर निकलने का रास्ता एमजी वैद्य के संपादकीय करियर में यह एक यादगार क्षण था, लेकिन शहर के संस्करण में सेंसर ने इसे मुद्रित करने की अनुमति नहीं दी, इसलिए उन्होंने विरोध के रूप में फ्रंट पेज के लिए अधिक स्थान छोड़ दिया। उस समय एमजी वैद्य के लेख गुड स्टेट गुड स्टेट को पढ़ने के बाद दैनिक हितवाद के तत्कालीन संपादक एडी मानी ने उन्हें हार्दिक बधाई दी थी।
वो आठ साल के थे तब से संघ स्वयंसेवक बने हैं।
यानी नब्बे वर्षों तक उनका संघ का जीवन रहा है और 1941 में उन्होंने संघ का शिक्षा वर्ग पूर्ण किया 18 साल की आयु में। करीब मोर देन सेवेंटी फाइव ईयर्स, पचहत्तर वर्षों तक वो रोज शाखा में जाते रहे हैं, पंचानवे साल की आयु तक। उसके बाद सप्ताह में एक बार जाते थे। संघ के पहले वे अखिल भारतीय प्रचार प्रमुख थे, संघ के पहले प्रवक्ता भी थे।